Hi friends, welcome to Tech Info. आज का जो वीडियो है वो मेनली उनके लिए है जो बजट रेंज में या फिर मिडिल रेंज में जो है पीसी बनाना चाहते हैं और अपने पीसी में जो है एक अच्छा सा SMPS लगाना चाहते हैं और चाहते हैं कि उनका बजट भी बहुत ज़्यादा ना जाए, तो ये वीडियो उनके लिए है। तो ये जो SMPS है आपका जो कॉर्सायर की तरफ से आता है और ये साढ़े चार सौ वाट का SMPS है और ये जो है आपका सीवी सीरीज का है। तो ये जो है आपका बजट रेंज में काफ़ी अच्छा SMPS है और ये आपको बहुत अच्छा परफॉर्मेंस आपको दे देता है। तो फ्रंट लुक की बात करें तो ये कुछ इस तरह का है और यहाँ पे जो है आपका 120 या फिर 140 एम एम का जो है आपका फ़ैन दे दिया गया है। तो मैं आपको देख के बता दूँगा कि इसमें कितने एम एम का फ़ैन है, लेकिन ये कूलिंग बहुत अच्छा है इसका। और यहाँ पे 80 PLUS Bronze करके लिखा गया है और ये जो है आपका यहाँ पे आपको साइड में देखिएगा तो यहाँ पे आपको लिखा गया है पावर प्ले। तो इसी से पता चलता है कि ये आपका जो है मिड रेंज में GAMING भी अच्छी खासी करवा देगा। और ये जो है आपका प्राइस जो है इसका आपका ढाई हज़ार से लेकर के साढ़े तीन हज़ार के बीच में ये जो है आपको आसानी से मार्केट में या फिर ऑफलाइन जो है ये आपका मिल जाएगा। तो बैक साइड में देखते हैं कि क्या क्या जो इसमें हाईलाइटिंग फीचर है। तो इसमें जो है आपका कॉम्पैक्ट है, वन ट्वेंटी फाइव एम एम का लेंथ दिया गया है इसमें। और जो है मेनली मेनली जो है आपको मैं फीचर बता देता हूँ। तो इसमें जैसे कि लो नॉइस, ये आपका काम का है। वन ट्वेंटी एम एम का फ़ैन है इसमें। तो यही सब जो है ये मेनली मेनली फीचर्स हैं, बाकी आपको उतना जानने का नहीं है। तो बॉक्स को ओपन करके दिखाता हूँ मैं। तो बॉक्स को ओपन कर लिया मैंने। तो इसमें जो है आपको सबसे पहले जो है एक सोलह एम्पियर का सॉकेट वाला जो है आपका POWER SUPPLY का केबल मिल जाता है। तो इसको मैं साइड करता हूँ। और यहाँ जो है आपका इंफॉर्मेशन या फिर इंस्टॉलेशन गाइड है, इसको साइड करते हैं और देखते हैं पहले SMPS को निकाल के। और जो है बॉक्स में कुछ ऐसा मिलता नहीं है। तो यहाँ पे जो है आपको कुछ स्क्रू दिए गए हैं इसका। तो चलिए इसको देखते हैं खोल के। ब्लैक कलर का तो लुक कुछ अलग ही लगता है। तो वेट इसका बहुत ही अच्छा है। तो आपको यहाँ पे जो है आपका वोल्टेज जो है आपका दे दिया गया है एसी इनपुट हंड्रेड वोल्ट से आपका वन ट्वेंटी वोल्ट तक, टेन एम्पियर से फाइव एम्पियर यहाँ पे दिया गया है। और डीसी आउटपुट है आपका three point three volt, five volt, बारह वोल्ट, माइनस बारह वोल्ट और जो है प्लस भी सब दिया गया है। और मैक्सिमम लोड जो है बीस एम्पियर, बीस एम्पियर, छत्तीस एम्पियर और जीरो पॉइंट थ्री एम्पियर और थ्री एम्पियर। मैक्सिमम पावर जो है आपका एक सौ दस वाट।
432 वाट, 3.6 वाट और 15 वाट। तो ये तो हो गया। अब चलिए इसको देखते हैं कि इसमें आपका जो है क्या-क्या जो है इसमें आपका पोर्ट दिया गया है, मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे जो है आपका ये जो है आपका मेन जो है आपका जो सी सी पी यू में जो यहाँ पर लाइन जाता है, मतलब SMPS में आप यहाँ से पावर इनपुट देंगे एक सौ चार ये दो सौ चालीस वोल्ट। और ये जो है आपका ऑन ऑफ का बटन है। यहाँ पे जो है आपका कॉर्सायर का जो यहाँ पे ब्रांडिंग का जो लोगो है दिया गया है। तो चलिए देखते हैं कि वायर क्या-क्या इसमें आपको मिल जाता है। वायर आपका इसका बहुत ही अच्छा क्वालिटी का दिया गया है। तो मैं आपको दिखाता हूँ एक एक करके। तो ये जो है आपका इसमें एक वायर में, तो इसमें जो है आपका साटा पोर्ट आपको मिल जाता है, साटा पावर के पोर्ट। तो इसमें आपको तीन है और देखते हैं चलिए, तो तीन और हो गए और एक ये। तो इसमें आपका टोटल जो है आपका सात जो है आपका साटा पोर्ट दिया गया है और दो जो है आपका पेरिफेरल कनेक्टर है और एक चार पिन का जो पहले फ्लॉपी में लगता था इसका केबल है, ये पोर्ट है। और ये जो है आपका चौबीस पिन का है कनेक्टर ए टी एक्स का। और ये जो है आपका ग्राफिक्स कार्ड के लिए दिया गया है, यहाँ पे लिख भी दिया गया है पी सी आई ई। ये आपका दो है। ये आपका जो है छः पिन और दो पिन जो है अलग-अलग बांटा गया है, क्योंकि बहुत सारा में ये छः पिन लगता है और बहुत में ये आपका दो पिन और आठ पिन भी लगता है। तो ये जो है आप अब इसमें दो जो है आप कनेक्ट कर सकते हैं ग्राफिक कार्ड, या फिर बहुत में सिंगल ग्राफिक कार्ड में भी आपका डबल पावर, पावर लगता है। और ये जो है आपका सीपीयू का पोर्ट है, सीपीयू में पावर जाने के लिए। तो ये आपका पहले चार पिन का आता था, अब ये आठ पिन का आने लगा है। और तो कुछ इसमें ऐसा है नहीं, तो ओवरऑल यही है। और क्वालिटी की बात करें तो क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। मैं अगले वीडियो में मैं आपको ये SMPS जो है एक सीपीयू में लगा के दिखाऊंगा और मैं दिखाऊंगा कि इसका जो है परफॉर्मेंस कैसा है और वोल्टेज में मैं आपको दिखाऊंगा कि कितना एम्पियर दे रहा है, लोड कितना है। तो अगर जो है अगर वीडियो आपको पसंद आता है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.